नमस्कार दोस्तों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूं मैं आपके सामने HDFCBANK की। इसको भी हम पिछले दो वीक से एनालाइज कर रहे हैं। काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट आती है क्योंकि भैया बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर है एंड इसने नाक में दम कर रखा है बैंक निफ्टी के भी एंड निफ्टी के भी, ठीक है। पर जो हमारा पिछला इसका एनालिसिस था वो था कि ये पैटर्न जो है शायद हमें कंप्लीट होता हुआ दिखे और यहाँ पे हमें एक बाइंग आती हुई दिखे क्योंकि बहुत ही ओवरसोल्ड है, ठीक है, बहुत ही ओवरसोल्ड है एंड ये इसका बड़े टाइम फ्रेम पे एक सपोर्ट का जोन भी है। ये आप देखेंगे, ये आप देखेंगे, ये आप देखेंगे, ये आप देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे दोबारा से ये उसी जोन में आया है। ये आपके साथ मैंने डिस्कस भी किया था। ये रहा वो चार्ट, यहाँ से एक रैली हमको देखने को मिल सकती है। लास्ट वीक का है ये प्रिडिक्शन फॉर नेक्स्ट वीक। 1450 1480 के लेवल शायद हम एक बार देख सकते हैं। तो शुरुआत तो हुई है उस तरफ, हमें 1422 तक देख भी लिया इसको। एंड जो सपोर्ट की मैं आपसे बात कर रहा था वो ये, ये सारे सपोर्ट की मैं आपसे बात कर रहा था। ये बहुत बड़ा सपोर्ट है एंड यहाँ से हम एक पुल बैक एंटिसिपेट कर सकते हैं। गिरावट भले ही शायद ना हो, एक रिवर्सल पॉइंट हमको शायद मिले कि एक पुल बैक हम ट्रेड कर सकें, तो वही एंटिसिपेशन था और उसकी शायद हमें शुरुआत भी देखने को मिली है। आप ये देखेंगे वीकली चार्ट का भी मैंने वहाँ डिस्कस किया आपसे कि continuous one two three four five six, this is the seventh week and seventh week में हमें एक ग्रीन कैंडल देखने को मिली है, ठीक है। ये एक एंटिसिपेशन भी था कि भैया लाल लाल ही नहीं बनेगी और ये सपोर्ट मल्टीपल सपोर्ट है यहाँ पे इस लेवल पे जो भी हमें देखने को मिला है। Now formation is what, एक green hammer candle on weekly chart type पे, ठीक है। ये हमारे पास चार्ट पे इंफॉर्मेशन प्रिंट है आज की डेट में जब मैं आपके साथ ये वीडियो बना रहा हूँ सेवनटीन्थ ऑफ Feb को। तो नाउ व्हाट इज नेक्स्ट, हम अब आगे क्या प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार दोस्तों देख लेते हैं Disclaimer. यह है दोस्तों Disclaimer, मैं आपके साथ वीडियो शेयर करता हूं, मेरा पर्सनल व्यू है तो इसको जरूर पढ़ें और ट्रेड लेने से पहले किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लें। अब आप जरा ध्यान से देखिए, जरा वीकली चार्ट मैंने आपके साथ लास्ट में भी डिस्कस किया था लास्ट वीक, बट वहाँ मेरा मेन, अ, जो चीज़ थी वो आपको ये समझाने की थी कि भैया सपोर्ट जोन है, है ना, ये सपोर्ट जोन है और यहाँ पे जनरली बुल्स एक्टिव हैं जब जब ये ऊपर से गिरा है। बुल्स जो हैं जब जब ये ऊपर से गिरा है एक्टिव हैं। तो एक चीज इसमें देखने को जो हमें मिली है वो ये मिली है कि जब जब इस जगह ग्रीन कैंडल बनती है तो या तो बड़ी बाइंग आ जाती है, ठीक है, या ग्रीन कैंडल के साथ नेक्स्ट वीक भी ग्रीन कैंडल बन के कंसोलिडेशन हम देखते रहते हैं। ये देख लीजिए green candle, green candle, green candle, तो सेलिंग आगे नहीं होती है, ठीक है। और एक ये हैमर कैंडल भी है, अभी मैं वीकली टाइम फ्रेम पे हूँ, तो ये हमको क्या बता रही है कि शायद हमको नेक्स्ट वीक भी इसके ऊपर ट्रेडिंग होती हुई दिखे, बट उसके लिए शॉर्ट ही कैसे मिलेगी, लेवल कौन सा इसको पार करना पड़ेगा। दोस्तों इसकी जो रुकावट थी जहाँ पे ये रुका है फ्राइडे वाले दिन, तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा डेली टाइम फ्रेम पे। हाँ ये रहा डेली टाइम फ्रेम, ठीक है। वो लेवल है 1425, this level is 1425। Now mark कर लीजिए, लिख लीजिए, कॉपी पेन लेके नोट कर लीजिए, ठीक है। 1425 अगर ये काटता है तो हमें क्या देखने को मिल सकता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो एक मुझे ये पैटर्न कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है एंड रिवर्सल के यहाँ पे अच्छे खासे साइन हमें मिल रहे थे, इंडिकेटर पे मिल रहे थे। आरएसआई पे ले लीजिए आप, चाहे मनी फ्लो पे ले लीजिए आप, वो सब मैं आपके साथ एनालिसिस में डिस्कस कर चुका हूँ। लास्ट टू लास्ट दो मेरी HDFCBANK की वीडियो जरूर देखिएगा कि क्या साइन होते हैं जिस जिससे पता लगे कि रिवर्सल आ सकता है। तो उन दो वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है, ठीक है। यहाँ पे हम यूज़ करते हैं दोस्तों, क्या होता है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। कहाँ मिलेगा वो, इधर मिलना चाहिए, ये रहा, ठीक है। ये पूरी गिरावट है, इसका लो जो है यहाँ कहीं बना है 1365 के आसपास। अब इसमें जो भी ये गिरा है इस टॉप से 1720 के आसपास का ये टॉप है, ठीक है। एक मिनिमम रिट्रेसमेंट अगर जो हो वो एक 23.6% की रहती है, जिसकी लाइन ये कम से कम ये निकल के आ रही है कि कम से कम इसको इतना तो देना चाहिए। तो व्हाट आई एम एंटिसिपेटिंग कि ये जो मूव आया है एटलीस्ट इसको इस लेवल तक लेके जाएगा। ये है लेवल 1448, ठीक है, 1448। तो आपको क्या देखना है नेक्स्ट वीक में आने वाला जो दिन है 19 फरवरी से जो चालू होने वाला है, अगर उसमें HDFCBank 1425 के ऊपर ट्रेड करता है, निकलता है, तो आपका टारगेट ये है। बीच में मैं कोई नंबर नहीं दे रहा, मुझे काफ़ी उम्मीद है कि ये इस जगह जाएगा 1448, 1450, जो भी आपको ठीक लगे। और इसके ऊपर कोई कैंडल क्लोज हो जाती है, मान लीजिए ग्रीन कलर की कैंडल यहाँ कोई क्लोज हो गई, ऐसे करके एक कैंडल जो है बन जाती है, तो देन अगला टारगेट निकल के आ रहा है आपका 38.2% का रिट्रेसमेंट जो कि है 1500 के आसपास, बट वो हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक चर्चा करेंगे। या फिर कोई क्लोजिंग आपको मिल जाए, मान लीजिए ट्यूसडे या वेडनेसडे कोई अगर आपको क्लोजिंग मिल गई इस लेवल के ऊपर 1450 के ऊपर, तो मान के चलिए आप 1480 और 1500 के बीच में जाएंगे। कहाँ पे? 1480 से लेके 1500 के बीच में आप एक बनाएंगे, पर कब? उसके लिए 1450, 1450 के ऊपर क्लोजिंग आनी जरूरी है, ठीक है। ये तो ये हो सकता है कब? जब ये 1450 25 के ऊपर ट्रेड करे। और इन एनी केस इस ये अगर दोबारा से 1400 को ब्रेक कर देगा इस बार, अब ठीक है, अब इसने अगर 1400 के नीचे क्लोजिंग दे दी तो मान के चलिए नया लो बनेगा जो 1350 बिलो बनेगा। तो these are the two level की लेवल जो आपको नेक्स्ट वीक में ध्यान रखने हैं HDFCBANK में। फिर एक नए लो की शुरुआत होगी 1350, 1320 के आसपास। वो कब होगा? जब 1400 के नीचे क्लोज करेगा ये। तो दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, बुल साइड तभी जा पाएगा जब ये इस लेवल को क्रॉस करेगा, बियर साइड चला जाएगा ये अगर ये 1400 के नीचे ट्रेड करने लग जाएगा, ठीक है। इसके नीचे सर के 1385 छोटा टारगेट है ये पहला, दूसरा टारगेट 1365, तीसरा टारगेट 1350। तो भैया 50 पॉइंट का मूव HDFCBANK जैसे स्टॉक में, ठीक है, बहुत होता है, बहुत बहुत होता है, हिला देता है मार्केट को। कंट्रीब्यूशन ही इसका है, इसका इतना है ना। ये है नेक्स्ट वीक में नीचे की तरफ, कब? जब 1400 कटेगा, जब ये लेवल कटेगा क्लोजिंग बेसिस। अन्यथा यहाँ पे जो फिलहाल पैटर्न डेवलप हो रखा है ये अगर उसको ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो be ready to see 1450, 1480 next week में, ठीक है। और आप ट्रेड कब लेंगे? 1425 अबव।
ठीक है, तो ये है दोस्तों HDFCBank। Video आपको अच्छी लगी हो, जहाँ मार्केट चलेगा उसके साथ चलिएगा, अपने हिसाब से मार्केट को चलाने की कोशिश करेंगे तो बहुत मुश्किल है। ये जो पॉइंट होता है, ये जो, ये जो लाइन होती है, ठीक है, ये बड़ी सटीक लाइन होती है, इसमें अगर ये इसको तोड़ के निकल जाए 45 डिग्री पे जो है, तो आपको अच्छा खासा ऊपर का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। वही वेव एनालिसिस वगैरह कुछ भी छोड़िए, आप नंबर नोट करिए बस, इस नंबर के ऊपर HDFCBank bullish है भाई, ठीक है। कहाँ तक? 1450, 1450 के ऊपर निकले तो 1480, दैट्स इट, है ना। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, इसमें पॉजिटिव साइन है जो मैं आपके साथ ला, लास्ट वीक भी डिस्कस कर रहा था, आप देख सकते हैं आरएसआई पिछले हफ्ते ही बहुत बुलिश लग रही थी और बुलिश है अभी भी। ये देखिए इधर प्राइस ट्रेड कर रहा है तो लेवल कितना है दिखाता हूँ मैं आपको। अभी रिलायंस का जब मैंने एनालिसिस आपके साथ किया है वहाँ पे मैंने आपको नेगेटिव डाइवर्जेंस बताया है आरएसआई में, है ना, जो वीडियो अपलोड करी है। अब HDFCBank में प्राइस देखिए आप, ठीक है, प्राइस क्या है नीचे, और यहाँ पे आपकी आरएसआई क्या है, इसी जगह से ऊपर की तरफ है, प्राइस नीचे है, ठीक है, बट आरएसआई में आप देखेंगे तो पॉजिटिव डाइवर्जेंस है। इधर इस जोन में प्राइस है आपका 1450 के आसपास और आज की डेट में प्राइस कितना है 1419, बट आरएसआई इस एरिया के अंदर 30 के आसपास है और इस एरिया में जब ये ट्रेड कर रहा है 37 के आसपास है, ठीक है। तो ये एक इंडिकेशन है, यहाँ पे स्ट्रेंथ एक्यूमुलेट हुई है, यहाँ पे स्टॉक को उठाया गया है, ठीक है, यहाँ पे स्टॉक को उठाया गया है और फर्दर अगर उठाया जाता है तो लेवल क्या है 1425। ट्रेडिंग तो लेवल पे ही होगी भाई, इसके ऊपर निकले तो बुलिश हो जाइएगा। चलिए, थैंक यू वेरी मच।